लो आ गई सतरंगी सक्षियां लेकर अपने सपनों को हाथों में एक कलम उठाए कुछ लिखेंगी अपनों को शब्दों के एक-एक मोती से पन्नों को परिपून किया मन की भावनाओं की इस किताब को शब्द मोती नाम दिया है शहर अलग है प्रांत अलग है अलग सब की बोली भाशा लेकिन सबने मिलकर रच डाली सच्चे सब्दों की परिभाशा कुछ ने लिख डाली प्रेम का था कुछ ने लिख कर कुछ डरा दिया किसी की लेखनी ने रहस दिया तो किसी ने सब को रुला दिया कुछ सामाजिक जीवन को दर्शाती कहानियों को भी है चुना, कुछ ने मानव जीवन की बुराईयों को प्रकाशत करना ही चुना इन साथो सक्षियों की भी अपनी अलग कहानी है, कुछ चिलुली, कुछ है शान्त, कुछ की गंभीर निशानी है सबसे पहले जाने उनको जो सबसे प्यारी हैं हम सबकी आदर आरती आयाची जी हमारी है है स्वभाव से शांत नदीसी, निर्मलधारा का रूप है है कमाल लेखनी में उनकी जैसे हर ग्यान का प्रती रूप है फिर जाने हम उनको जिनके नाम में ही कला छुपी जिनकी कहानियों को पढ़कर आँखों में चले चल्चित्र सी छवी कोई न होगा ऐसा जिनको ना भाई उनकी कहानी आकरशक विक्तित की धनी हमारी कला नैथानी अब बारी है उनकी जो रिमजिम जैसी फुहार है कहानियों में जिनके शब्दों का श्रिंगार है हर शब्दों में हर कत्नों में अपना पंसा जलगता है रिमची मगरवाल जी की लेखनी से आखों का आशु भी चलगता है चलो जानते हैं अब उनको जो है पावन पवित्रता सी जिनकी कहानियों में जलग मिलती है कृष्ण की गीता की गीता जी की कहानियों में जैसे कोई जादू चलता है हर कहानियों में जैसे एक अद्भूत रूप ही पलता है कम समय में जिसने अपने आप को सिद्ध किया माही महरा जी के शब्दों के जादू ने कहानियों को प्रसिद्ध किया हर छेत में उन्हों ने अपना नाम कमाया है, इनकी लेखनी और उनकी शैली ने हर रस को सब को चखाया है अब जाने हम अंजु जी को जिनकी अलग ही बाहर है, अपनी लेखन कला से उनको बहुत प्यार है कविताओं और कहानियों में उनकी बहुत ही रूची है हर प्रकार के तथ्यों की उनके पास सूची है अब उनके बारे में जाने जिन से सब कोई परिचित है क्रमशा कहानियों में उनकी कहानिया सबसे जादा चर्चित है ग्यान प्रिया प्रियांका जी की कहानियों को पढ़कर मन प्रफुलित हो जाता है लगता है जैसे इनका उस छेतर से गहरा नाता है इन सातो सक्षियों ने मिलकर अपने रंगों का इंद्रतुर्नुष बनाया है इन धनुष के रंगों की रंगीनता को शप्न मोती से सजाया है लो आ गई सतरंगी सखियां लेकर अपने सब्सक्राइब